नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखेंगे कि आपके लाइफ में दोबारा कौन एंट्री करने वाला है, ठीक है। देखते हैं क्या कुछ आता है आपके लिए, ठीक है। अगर आपको ये टॉपिक पसंद आए तो इसके लिए हम pick-a-card भी बनाएंगे, ठीक है। I hope आपको पसंद आएगा। कोशिश करते हैं जानने की कि दोबारा आपके लाइफ में कौन एंट्री करने वाला है, कौन है वो इंसान जो आपकी ज़िंदगी से चला गया था लेकिन अब दोबारा एंट्री करेगा, ठीक है। वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। हर किसी के साथ हर बात रेजोनेट नहीं होगी, ये जनरल रीडिंग है। जो आपके साथ रेजोनेट होता है वो रख लो, बाकी का छोड़ दो, ठीक है। तो कोशिश करते हैं जानने की कौन है जो आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाला है। तो सबसे पहले तो मुझे ये आपका फ्रेंड दिखाई दे रहा है गाइस, ठीक है। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, ठीक है। आपके साथ जो रेजोनेट होता है वो रख लो। ये ऐसा कोई फ्रेंड है जो कई दिनों से उनकी और आपकी मुलाकात नहीं हुई है, ठीक है। ये मेल भी हो सकता है, ये फीमेल भी हो सकता है। ये ऐसा इंसान है जो कई दिनों से आपके साथ, मतलब पहले पास्ट में पास्ट में आप दोनों ने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है एक दूसरे के साथ, ठीक है। लेकिन कई दिनों से आप दोनों की मुलाकात नहीं है, मे बी कॉन्टैक्ट नहीं है, और अब ये इंसान, ये जो आपका फ्रेंड है, मेल फीमेल जो कोई भी है, वो आपकी लाइफ में एंट्री करने वाला है, ठीक है। और उनकी राशि हो सकती है Cancer, Scorpio, Pisces, okay guys. Oh my God, यहाँ पर ना ऐसा हो सकता है कि ऐसे कोई लेडी है, क्वीन ऑफ कप्स है, वापस से वही एनर्जी। ये ऐसी कोई फीमेल है जो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, ठीक है। फीमेल, वो आपकी फ्रेंड हो सकती है, आपके रिश्तेदार हो सकती है, कोई भी हो सकती है, ठीक है। ऐसी कोई फीमेल जिसकी उम्र हो सकती है 25 से 30 साल, वो आपके लाइफ में अचानक से एंट्री करने वाली है। और वो ऐसी लेडी है जो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है। वो आपकी सिस्टर भी हो सकती है जो कई दिनों से शायद आपकी मुलाकात नहीं हुई है, या हो सकता है कि आप दोनों के बीच में किसी बात की वजह से झगड़े हुए थे, कोई मनमुटाव चल रहे थे, कई दिनों से आप दोनों की मुलाकात नहीं थी। तो अब हो सकता है कि ये लेडी आपकी ज़िंदगी में वापस आए। लेकिन ये जो कोई भी है वो आपके वेलविशर है, आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है, आपकी अच्छा, आपके लिए अच्छा सोचती है, ठीक है। आपके लिए अच्छा क्या है बुरा क्या है इसको बहुत फिक्र होती है और इसको आपकी चिंता बहुत होती है, लेकिन ये दिखाती नहीं है, ठीक है। बहुत फिक्र करती है आपकी। और ज़्यादातर मुझे ये आपकी सिस्टर जो हो सकता है ससुराल चली गई हो या कुछ मनमुटाव हो गए थे आप दोनों के बीच में, ऐसा भी हो सकता है। फ्रेंड, सिस्टर या कोई रिश्तेदार हो सकती है जो आपके लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाली है।
ठीक है, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, जनरल रीडिंग है। ओके, कोशिश करते हैं कौन है वो जो आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाला है। ओ my God, the lovers. अब और क्या बात करें, कुछ बचा नहीं है। <laughs> अगर आप अपने पर्सन का इंतज़ार कर रहे हो जिससे आपने बहुत ज़्यादा प्यार किया था, अगर आपका प्यार आपसे बिछड़ा है तो ये प्यार आपके लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाला है। बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है, बहुत ही ब्यूटीफुल, ठीक है। और मुझे बहुत ऐसे ही लोग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं कि जो आप अपने पर्सन का इंतज़ार कर रहे हो और ये आपका प्यार आपकी ज़िंदगी में दोबारा एंट्री करने वाला है। अगर किसी कारणवश आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हुआ था, अगर किसी कारणवश आप दोनों एक दूसरे से बिछड़ गए थे, तो अब ये शुभ घड़ी आ गई है कि आपका प्यार आपकी ज़िंदगी में वापस आने वाला है। बहुत ब्यूटीफुल, ठीक है। दी लवर्स की एनर्जी है। अगर आप अपने देखो कार्ड उछल कर नीचे गिर गया। ओ my God, ten of cups का कार्ड है गाइस, मैं लेकर आती हूँ। टेन ऑफ कप्स गाइस, मुझे यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी दिखाई दे रहे हैं कि आपकी शादी हुई थी, ठीक है। कुछ लोग, हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो शादीशुदा है और आप अपने हस्बैंड से, वाइफ से दूर रह रहे हो या कुछ मनमुटाव आप दोनों के बीच में चल रहे हैं, वो किसी भी कारणवश हो सकते हैं। कोई मनमुटाव है, झगड़े हैं और उसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे से दूर रह रहे थे। आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ आपसे बात नहीं कर रही थी, वो उसके अगर वाइफ है तो उसके मायके चली गई थी। अगर आप एक, अम, वाइफ देख रही हो तो आपके पर्सन ने आपसे बात करना बंद कर दिया था और आपको अपने मायके जाना पड़ा था। तो ये आपका पार्टनर, जो आपका लाइफ पार्टनर है, जिसके साथ आपकी शादी हुई थी लेकिन आप एक दूसरे के साथ नहीं रहते थे, ये इंसान आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाला है। और ना कि सिर्फ एंट्री करने वाला है, तो ये आपको सारी खुशियाँ देने वाला है। अगर अब तक आपके बेबी नहीं थे तब ये रिश्ता इतना आगे जाने वाला है कि आपके बेबी भी होने वाले हैं और बहुत ब्यूटीफुल आपकी लाइफ होने वाली है। जनरल रीडिंग है, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन जिसके लिए जो मैसेज जाना है वो जाएगा, ठीक है। इसको क्लैरिफाई कर लेते हैं, मतलब और डीप जाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले क्लैरिफाई करते हैं थ्री ऑफ कप्स को। ये पहला कार्ड था हमारा, थ्री ऑफ कप्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। थ्री ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है, थ्री ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है? थ्री ऑफ कप्स को जब हमने क्लैरिफाई किया तो यहाँ पर है एट ऑफ पेंटाकल्स। ये ऐसा पर्सन है जिसकी राशि हो सकती है Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. और ये ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग है, मतलब उसको जो कुछ भी अपने लाइफ में अचीव करना है वो उसके लिए बहुत मेहनत कर रहा है और वो अपने काम में बहुत बिजी है। ये ऐसा कोई इंसान है जो बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं उसको वर्कोहोलिक है, उसको काम करना बहुत पसंद है, वो अपने काम को लेकर कुछ भी लेजीनेस उसके अंदर नहीं है। ये ऐसा इंसान है, ये ऐसा कोई आपका फ्रेंड है, ठीक है।
जो बहुत ज़्यादा बिजी है काम में और वो अब वक्त निकालने वाला है आपके लिए। अब इस कार्ड को क्लैरिफाई कर लेते हैं और ज़्यादा आपको डीप जानने को मिलेगा। क्वीन ऑफ कप्स क्यों है यहाँ पर? Queen of cups, queen queen of cups क्यों है यहाँ पर? क्वीन ऑफ कप्स और फाइव ऑफ कप्स। देखो गाइस, ये जो कुछ भी, ये लेडी जो भी है, ठीक है, पच्चीस से तीस जिसकी उम्र हो सकती है, फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। ये बहुत ज़्यादा दुखी है, इमोशनली लॉस हुआ है इसका। ये आपको बहुत पसंद करती थी, आपको बहुत चाहती थी, प्यार करती थी, ठीक है। एक माँ कैसे अपने बच्चों से प्यार करती है, उस तरह इसने आपको हमेशा चाहा है, हमेशा आपकी चिंता की है, हमेशा आपकी केयर की है। और फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी जो यहाँ पर आई है, इसका बहुत इमोशनल लॉस हुआ है। मे बी इसने किसी अपने करीबी को खोया है या आपसे दूर जाने का दर्द इसके दिल में इतना ज़्यादा है कि वो बहुत ज़्यादा दुखी है और वो अपने दुख को मिटाने के लिए, ठीक है, उसको जो डर है आपको खोने का, वो कभी भी आपको खोना नहीं चाहते हैं। उसको जो डर है आपको खोने का, इस वजह से अब वो आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाली है, ठीक है। वापस राशि Cancer, Scorpio, Pisces, number five, number eight कुछ खास हो सकता है। अब द लवर्स को क्लैरिफाई करते हैं। द लवर्स, द लवर्स क्यों है यहाँ पर? द लवर्स क्यों है? टू ऑफ सोर्स, ओके। तो ये ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा लैक ऑफ क्लैरिटी है इसमें, ठीक है। कन्फ्यूजन हमेशा इसके दिमाग में रहता है। इसकी राशि जेमिनाई हो सकती है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई हो सकता है वो इंसान, ठीक है। और उसको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है उसके दिमाग में, दो दो थॉट्स उसके दिमाग में चलते रहते हैं। उसके आंखों पर जैसे पट्टी बंधी है, उसको सामने का रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, डिसीजन कैसे ले क्या ले वो समझ नहीं पा रहा है। और वो इंसान आपके लाइफ में एंट्री करने वाला है जो आपका पुराना प्यार है, जो आपका खोया हुआ प्यार है, ठीक है, जिसको मे बी बहुत ज़्यादा लैक ऑफ क्लैरिटी होने की वजह से वो आपकी ज़िंदगी से दूर चला गया था, उसने आपको इग्नोर किया था, ठीक है। वो इंसान आपकी लाइफ में एंट्री करने वाला है। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, जो आपके साथ रेजोनेट होता है वो रख लो, बाकी का छोड़ दो, ठीक है। और टू ऑफ सोर्स की एनर्जी है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, ठीक है। अब टेन ऑफ कप्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। टेन ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है? टेन ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है? टेन ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है गाइस? चलो हम इसको क्लैरिफाई करते हैं। टेन ऑफ कप्स क्यों है?
King of pentacles, oh my god, ये जो कोई भी आपके लाइफ पार्टनर है, ठीक है, जिनके साथ आपकी शादी हुई। ओके, तो देखो टेन ऑफ सोर्स है। अब जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पर कुछ लोग शादीशुदा हैं, ठीक है, और वो अपने पार्टनर का अगर इंतज़ार कर रहे हो तो आपके लिए गुड न्यूज़ है कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन जो पास्ट में देखो इस इंसान ने आपको धोखा दिया है, ये टेन ऑफ सोर्स की एनर्जी है, इसने आपको धोखा दिया, ठीक है। आ, हो सकता है बहुत चांसेस है कि इसने आपको थर्ड पार्टी में डाल दिया, या आपके पीठ पीछे इसने ऐसा कुछ काम कर दिया था कि जिसके वजह से आपका दिल टूटा, ठीक है, और आप फिर दोनों अलग हो गए। ये ऐसा इंसान है जिसने आपके साथ फरेब किया है, धोखा किया है, और अब ये इंसान एक ऑफ़र के साथ आपकी ज़िंदगी में वापस आने वाला है। इसकी राशि हो सकती है Taurus, Virgo, Capricorn, Libra, Aquarius, Gemini और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी, ये उनकी राशि हो सकती है। और ये इंसान आपके पास हमेशा हमेशा के लिए आना चाहता है। अब वो अगर आएगा तो एक थर्ड ऑफर के साथ आने वाला है और वो आपके साथ हमेशा हमेशा रहना चाहता है। वो अब आपसे दूर नहीं जाना चाहता, कभी भी नहीं जाना चाहता, ठीक है। उसको उसकी गलतियों का एहसास, जो कुछ भी उसने गलत किया, जो कुछ भी उसने आपको धोखा देने की कोशिश की, उसको उसकी गलती का एहसास हो चुका है और वो इंसान अब आपके ज़िंदगी में हमेशा हमेशा के लिए वापस आना चाहता है। और तभी यहाँ पर बेबी वगैरह सब कुछ, मतलब हैप्पी लाइफ, ठीक है। और अगर आपको डर लग रहा है, अगर आपका कोई इशू चल रहा है ऐसा कि डिवोर्स केस वगैरह चल रहा है, तो ये पीछे हट जाएंगे। ये इस इंसान के दिमाग में बात उतर जाएगी कि आपके जैसा लाइफ पार्टनर उसको नहीं मिलेगा और वो पीछे हट जाएंगे, वो आपसे डिवोर्स नहीं लेंगे और वो आपके साथ एक खूबसूरत ज़िंदगी बिताने के लिए तैयार हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वो इंसान है जो आपकी लाइफ में दोबारा एंट्री करने वाले हैं, ठीक है। अब देखते हैं इस डेक से क्या गाइडेंस है आपके लिए। आई होप आपके साथ रेजोनेट हुआ हो। एडजस्टमेंट आर रिक्वायर्ड. अब ये जो कोई भी पर्सन आपकी ज़िंदगी में एंट्री करने वाला है, इसको अकेले को आपकी ज़रूरत नहीं है। ये ऐसा इंसान है, ये जो कोई भी लोग हैं, ये ऐसे लोग हैं जिनकी आपको भी ज़रूरत है, ठीक है। और आपके लिए गाइडेंस दी जा रही है कि आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। देखो दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है गाइस, ठीक है। अगर सामने वाले के अंदर कोई गलतियाँ आप निकालते हो तो कुछ गलतियाँ हमारे अंदर भी हैं, ठीक है। कोई परफेक्ट नहीं है, हम भगवान थोड़ी हैं, इंसान है, इंसान से गलतियाँ होती हैं। तो अब आपको थोड़ा एडजस्टमेंट करने के लिए कहा जा रहा है। ये आपका जोड़ीदार हो, आपका lover हो, आपका फ्रेंड हो, या आपकी कोई भी रिश्तेदार हो, बहन हो, कोई भी, ठीक है। तो उनके साथ अब जब आप व्यवहार करोगे, जब आप उनके साथ रिश्ते को निभाने की कोशिश करोगे, जब वो वापस आएंगे आपकी लाइफ में, तो आपको थोड़ा एडजस्ट तो करना पड़ेगा। कभी-कभी थॉट्स मैच नहीं होते हैं और एडजस्ट तो करना पड़ता है गाइस। और क्या है आपके लिए guidance?
आपको देखो, अगर आप किसी भी बात को ज़्यादा खींचोगे ना तो प्रॉब्लम हो सकती है। ये रिश्ते बहुत खूबसूरत है, बहुत प्यार से बने हैं और इन इन रिश्तों को अगर निभाना है, इन रिश्तों को अगर पकड़ के रखना है तो रिक्वायर है कि एड्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। और क्या है? ओके, अगर ये लोग जब वापस आएंगे, ये जब आपके ज़िंदगी में अब दोबारा एंट्री करने वाले हैं, ठीक है, तो कुछ बातें ऐसी हो सकती है कि ये इनको ना ज़रा सी क्या बोलते हैं उसको, हिचकिचाएंगे वो उस बात को करने से, जो कोई भी उनको बोलना है आपसे, ठीक है, वो थोड़ा डरेंगे कि पता नहीं आप कैसे रिएक्ट करोगे। अगर आप दोनों के बीच में झगड़े हुए हैं, ठीक है, और वो इंसान अगर आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहा है तो थोड़ी हिचकिचाहट उसके अंदर होगी कि मैं कैसे बात करूँ, मैं क्या करूँ। तो आपके लिए कहा जा रहा है कि आप खुद होकर बात करो। वो आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहा है, अगर वो आपके सामने आ रहा है, उसका मन कर रहा है बहुत बात करने को, तो आपको गाइडेंस दी जा रही है कि आप खुद होकर बात करो, ज़रूरी है। मे बी दिवाली के अवसर पर ये ये लोग कुछ आपको गिफ्ट लेकर आ सकते हैं, कुछ तो ऐसा होने वाला है, ठीक है। अगर ये डरेंगे आपसे बात करने के लिए तो आप खुद बात कर लेना, ये आपको गाइडेंस है, ठीक है। एक कार्ड निकाल लेते हैं, और क्या है? Show the world the real you. Definitely क्या हो रहा है गाइस, आप मतलब आपके दिल में बहुत प्यार है, ये जो कोई भी जिसका भी आप इंतज़ार कर रहे हो या जो भी आपकी ज़िंदगी में आने वाला है, उस इंसान के लिए आपके दिल में बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन आप उसको दिखाते नहीं हो, आप कुछ और ही दिखाते हो। तो आपके लिए गाइडेंस है कि आप वैसे ही दिखाओ उस इंसान को जैसे कि आप रियल में हो, ठीक है। आपके दिल में बहुत प्यार है, लेकिन आप बहुत रूडली व्यवहार करते हो, दिखाते नहीं हो उस प्यार को, तो क्या फ़ायदा। एक्वेरियस राशि हो सकते हैं उस इंसान की, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप जैसे हो वैसे ही दुनिया को आपको दिखाना है, कुछ भी हाइड नहीं रखना है, छुपाना नहीं है। हो सकता है यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि प्यार तो बहुत करते हो लेकिन दिखाते नहीं हो, छुपा के रखते हो अपनी फीलिंग्स, या जो कुछ भी आप बात करना चाहते हो वो कर नहीं पाते हो, अपनी फीलिंग्स को छुपाते हो। तो आपके लिए गाइडेंस है कि आपको वही दिखाना है जो आप सच में हो। ओके, आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।